हेलो दोस्तों मैं कि राजबुर आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाली है आज आप सभी को बताने वाला हूं कैसे आप आप एरसेंस अकाउंट में अपना बैंक अकाउंट एड कर सकते हैं आज की टोपिक में आपको यहीं बताएंगा आपको किस-किस चीज की जरौत पड़ेगी और कभी एड करना है क्या कुछ करना है आपको सभी बताने वाला हूं तो वीडियो को बिल्गुल भी स्किम मत करना वीडियो को पूरा देखना चलिए शुरू करते हैं छोटे से इंट्रो के बाद तो दोस्तों जैसे कि मैंने आप सभी को बताएं कैसे आपको क्या कुछ करना है आपको किस-किस चीज की जरौत पड़ेगी आपको सभी बताने वाला हूं मैं आज की इस वीडियो में पूरा कन्फर्म करने वाला हूं क्या-क्या चीज की जरौत पड़ती है तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किम्मत करना अगर वीडियो को किया आपने तो सायद के कोई स्टेप आप से छूट जाए और फिर आप कोई गलती कर दो क्योंकि बहुत से लोग इसमें गलती करते हैं क्यों चलते हैं हमारे मोबाइल स्क्रीन की तरफ और आप सभी को मैं बताता हूं आपको क्या कुछ करना है तो जैसे कि आपको अपना ब्राउजर ओपन कर लेना है मैं मोबाइल से बताऊंगा आप PC में भी कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है PC में भी सैम हुआ है तो मैं अपना Chrome ब् option मिलेगा इसको कर लेना है और यहां से सीधा मैं अपना AdSense account open कर लेता हूं जैसे कि यह मेरा यहां पर हो चुका है और आप आप सभी को बता दू कि आपको bank account करने का option कब मिलता है और किस तरह मिलता है जब आपके AdSense account में 10$ complete हो जाते हैं उसके बाद आपको यह करने के लि वो भी उसी के बाद आता है उसी के बाद आपकी verification complete होती है तो चलिए अब इसमें यहां पर क्या करना है यहां पर आपको यहां पर ऊपर three line पर click करना है और यहां पर आपको payments का एक option मिलेगा आपको payments में चला जाना है आपको यहां पर side में screen में जो जो दिख रहा होगा इस तो इस पर click कर देना है आपको simply इस पर click कर देना है जैसे कि मैंने अभी तक नहीं किया क्योंकर मेरा भी 43 dollar complete हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है मैं कोई छुपाता उपाता नहीं हूँ मैं सब दिखा देता हूं जो मैंने मेहनत की है वो आप सभी को बता देता हूं ठीक है त उसके बाद आपको name on bank account जो भी आपने जिस भी नाम से adsense account बनाया है जो भी आपका नाम है और bank में भी मतलब bank में भी आपका वही नाम होना चाहिए जिस नाम से आपने adsense account बनाया है वो नाम यहाँ पर डालना है जो आपकी bank की copy में नाम होगा वो यहाँ पर डालना है उसक एंडिया डालना है अगर आपका-पन्मि नहीं डालना है आपको पूरा नाम डालना है पंजाम इसे करके डालना है आप बात करते हैं यह स्य गोड़ाइं नहीं हैं We다 इसे करे जाएगा पन्फेल हां इसे पोरज बैंक क्यों होता है मिम्सक्राइद को आप आपकी मैंक की कोपी पर मिलेगा आप महाँ से उसको देखके अच्छे से डाल सकते हो उसके बाद आता है शिफ्ट बी आई सी कोड तो आपको इसके बारे में मैं पूरा बता दूँ यह पूरा क्या है shift code आपको कहां पे मिलेगा कैसे मिलेगा वो भी आपको आज मैं इस वीडियो में बता दूँगा तो shift code के लिए आपको बेसे तो online है आप online भी सर्च मार सकते हो online अपना state अपना आप जहां पे रहते हो वागा सर्च मार सकते हो अगर आपको उसके उपर पूरी वीडियो चाहिए तो आप नीचे comment box में जरूर बताएं यह मुझसे instagram पे contact करें तो मैं आपको बता दूँगा उससे कोई दिक्कत नहीं होगी आपको ठीके तो नहीं तो आप अपनी branch में जाएए आपका जहां पे भी कि उनको नहीं पता होता तो आप उनसे बोलना कि आपकी जो main branch है आप जिस branch से connect हो आप वहाँ से मुझे shift code लेके दे दो तो आपको दे देंगे उसमें कोई परेशानी आपको नहीं होगी अब करते हैं इसकी बाद account number आपको यहाँ पे account number डालना है आपकी bank की copy में जो भी आपका account number है आपको यहाँ पे डाल देना है और retype account number यहाँ पे भी आपको डाल देना है उसके बाद यहाँ पे आपको दिख रहा होगा यह दो option और ठीक है आज की ओगर bank FFC और FBO ठीक है आपको इनको छोड़ देना है और आपको simply आपके किलिक कर दाएना है set as premier payment इस पे किलिक करने के बाद आपको simply अपना bank account save कर लेना है इसमें यही कुछ करना है तो बहुत से लोग यह जो गलती होती है यह कर देते हैं कि बहुत यह नाम adsense account किसी और नाम से बना लिया और bank account किसी और का डाल दिया तो भाई इसे adsense accept नहीं करता है इसी गलती बिल्कुल भी मत करना क्योंकि आपके आपने यार इतनी मेहनत किया आपके adsense को खतरा हो सकता है उससे तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही मिलते है निव वीडियो में एट देराइट टेक्निकल इकाड ठीक